नए साल के साथ ही तेल और तिलहन के कारोबारियों को सरकार की ओर से बड़ी राहत मिलने जा रही है। खाद्य सार्वजनिक वितरण और उपभोक्ता मामलों के मंत्रालयों ने तेल तिलहन से स्टॉक लिमिट हटाने का आदेश जारी कर दिया है। दरअसल 31 जनवरी के बाद तेल और तिलहन पर स्टॉक लिमिट का नियम प्रभावित नहीं होगा। इससे बाजार और स्टॉकिस्ट दामों में मजबूती की उम्मीद कर रहे हैं। दूसरी ओर पाम तेल के सबसे बड़े उत्पादक इंडोनेशिया में 2023 में सूखे मौसम का खतरा बताया गया है। इससे पाम तेल का उत्पादन घटने के आसार हैं। इसे ध्यान में रखते हुए इंडोनेशिया ने 1 जनवरी से ताड़ के तेल के लिए निर्यात नियमों को कड़ा कर सकता है। घरेलू रूप से बेचे जाने वाले प्रत्येक टन के लिए विदेशों में कम शिपमेंट की अनुमति देने पर विचार किया जा रहा है। ऐसी चर्चा है कि निर्यातकों को उनकी घरेलू बिक्री की मात्रा का छह गुना शिपमेंट करने की अनुमति दी जाएगी। यह मौजूदा अनुपात आठ गुना से कम है। ऐसे में इंडोनेशिया ने पाम तेल निर्यात पर कुछ कटौती की तो भारतीय बाजार में भी खाद्य तेलों में फिर तेजी की स्थिति बनने लग सकती है। फिलहाल बाजार में तेलों में 31 दिसंबर की भरपूर मांग रहने और सप्लाई कम होने के कारण भाव में सुधार देखने को मिला है। इंदौर में सोयाबीन तेल 1300 से 1305 तो पाम तेल 1015 रुपये प्रति 10 किलो पर पहुँच गया है। फिलहाल सभी की निगाहें अर्जेंटीना सोया डॉलर योजना पर होंगी, जो इस महीने समाप्त होनी चाहिए। Bureau report, market times TV.